दोस्तों, बिहार में करीब 2745 पदों पे बहाली की नोटिफिकेशन आ चुकी है। ये जो बहाली रहने वाली है बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में ये बहाली रहेगी। बहाली अलग अलग पदों के लिए रहेगी। पद जो रहने वाली है अमीन का है, एलडीसी का है, लेखपाल का है, कानूनगो का पद रहने वाला है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन आपको अगर आपकी बारहवीं पास है तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि किस पद के लिए कितना सीटें रखी गई है, क्या क्वालिफिकेशन होगा, कैसे सिलेक्शन प्रोसेस होगा, क्या नोटिफिकेशन है, ये सारी जानकारी आपको इस video में देखने को मिलेगा। इसलिए इस video को अंत तक जरूर देखिए। साथ ही अभी तक video को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe करें, आने वाले हर एक video की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। इस नोटिफिकेशन को अगर आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो गूगल ओपन करेंगे, सर्च करेंगे online update S T M dot in, आप इस Website पे आएंगे और लेटेस्ट जॉब में देखेंगे जितने सारे जॉब की नोटिफिकेशन निकलती है, अप्लाई की प्रोसेस होती है और सारी अपडेट आपको इस Website पे दिया जाता है। तो आप हमेशा इस Website को विजिट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे बिहार राजस्व भूमि सुधार विभाग रिक्रूटमेंट 2022, आप इस पर क्लिक करेंगे, ये आर्टिकल मिलेगा जिसमें सारी जानकारी बताई गई है। आपको बता दें इस बहाली के लिए अभी जो डेट है निर्धारित नहीं हुई कि कब से आप आवेदन कर पाएंगे, लेकिन इसका जो नोटिफिकेशन है वो आ चुकी है कि कितने सीटों पे जो बहाली है किस पद के लिए ली जाएगी। जैसे विशेष सर्वेक्षण बंदोबस्त पदाधिकारी का जो सीट है 103 है, कानूनगो का दो सौ सत्तावन सीटें हैं, विशेष अमीन का जो सर्वेक्षण अमीन का जो पद है वो करीब 218 सीटों पे होगा। लिपिक का जो पद रखा गया 145 है, संविदा अमीन का जो पद है 222 सीटों पे ये बहाली रहेगी। इस बहाली के लिए अनुमान लगाया जा रहा है कि क्वालिफिकेशन न्यूनतम अगर आप बारहवीं पास है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे लिपिक का भी पद है, साथ ही एलडीसी का है, तो एलडीसी में जो भी वही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जो बारहवीं पास है, जिनके पास कंप्यूटर का नॉलेज है, जिनके पास टाइपिंग का ज्ञान है, वही कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। हालांकि अप्लाई के लिए अभी डेट निर्धारित नहीं हुई है और साथ ही नहीं इसका फुल नोटिफिकेशन आई है जिसमें ये क्लियर हो पाए कि किस पद के लिए ऑफिशियली नोटिफिकेशन के जरिए क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो इसके लिए थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना होगा, वो आएगा तो आपको इसी Website पे हम आपको नीचे जब आप आएंगे तो फुल नोटिफिकेशन कमिंग सुन है जहाँ पे हम उपलब्ध करा देंगे। अब यहाँ पे जो नोटिफिकेशन निकल के आ रही है वो हम आपको दिखाना चाहते हैं। इसको पहले ओपन करते हैं। आप इसी Website से इस नोटिफिकेशन को भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, जहाँ पे भी क्लियर लिखा हुआ है कि राजस्व व भूमि सुधार में करीब 2745 पदों पर बहाली जल्द होगी। अब देखिए, जैसा कि आपको पता होगा बिहार में अलग-अलग मंत्री का संगठन हुआ है, अलग-अलग मंत्री बने हैं, तो लगातार जिस विभाग में जितने भी सीटें खाली है वहाँ पे बहाली के लिए नोटिफिकेशन आ रही है और जल्द से जल्द वहाँ पे जो भी बहाली है उसको लेना है, जिसको लेकर नोटिफिकेशन आई है। क्लियर लिखा हुआ है कि भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री आलोक मेहता ने कहा है कि विशेष सर्वेक्षण को समय पर पूरा करने के लिए करीब 2745 पदों पर जल्द ही विज्ञापन निकाली जाएगी। जो भी सीट रिक्तियाँ है उसको भरी जाएगी। इसके लिए रोस्टर का काम चल रहा है, जल्द ही इसको लेकर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। संविदा आधारित इन पदों में विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए 103 सीट रहेगा। साथ ही कानूनगो के लिए दो सौ सत्तावन पद रहेगा। विशेष सर्वेक्षण अमीन के लिए जो पद रहेगा 2018 यानी सबसे अधिक ई सी पी एस सीट रहेगा। उसके बाद लिपिक का जो पद है 145 रहने वाला है। संविदा पे आधारित अमीन रहेंगे जिनका भी सीटें जो है 222 शामिल किए गए हैं। तो ये कुल सीटों की संख्या बताई गई है, जिसको लेकर अभी प्रेस विज्ञप्ति किया जा रहा है, इसका रोस्टर तैयार किया जाएगा और जल्द से जल्द इसको अप्लाई के लेकर आपको डेट निर्धारित की जाएगी। तो यहीं से इसी Website से आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अगर कमेंट करेंगे तो इसको लेकर जैसे ही आप फुल नोटिफिकेशन आता है तो एक डिटेल video हम आपको प्रोवाइड करेंगे कि कैसे इस फॉर्म को आप अप्लाई करेंगे। लगातार हम जॉब से रिलेटेड काफ़ी सारे video आपके लिए प्रोवाइड करते हैं, जिसके लिए चैनल पे काफ़ी सारे video ऑलरेडी बनाए गए हैं। जैसा अभी फ़िलहाल बीएसएफ में टेंथ पास पे बहाली चल रही है, जिसके लिए भी आप अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही एसएससी स्टेनोग्राफर में बारहवीं पास पे बहाली चल रही है, जिसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। आईटीबीपी में भी बहाली चल रही है। तो सारी video अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल के लोगों पे क्लिक करके video वाले सेक्शन में जाएंगे और सभी video का आप लाभ उठा सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है वो पूरी प्रोसेस उस video में बताई गई है। ऐसे ही लगातार अपडेट पाने के लिए आप हमारे Telegram Group से ज्वाइन हो सकते हैं, जहां भी सारी अपडेट सबसे पहले आपको शेयर कर दिया जाता है। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।